सभी को नमस्कार। आज हम चीन के प्राकृतिक प्रदेशों के बारे में पढ़ाई करेंगे। इससे पहले हम चीन की, चीन के भौतिक स्वरूप, फिजियोग्राफी, चीन के नदी तंत्र या नदी प्रणाली, ड्रेनेज सिस्टम, चीन की वेजिटेशन, चीन की वनस्पति, इन सब के बारे में पढ़ चुके हैं। चीन की जलवायु की दशाएँ क्या हैं उसके बारे में भी पढ़ चुके हैं। और इससे पहले हम चीन के प्राकृतिक प्रदेशों के बारे में भी, जैसे कि दो प्रदेशों के बारे में पढ़ चुके हैं, तो आज हम दो प्रदेशों के बारे में और पढ़ाई करेंगे। तो सबसे पहले हम चीन को पंद्रह प्राकृतिक प्रदेशों में बांटा गया है, उसका ये डायग्राम है। जैसे कि आप सभी जानते हैं कि चीन एक विशाल आकार लिए हुए देश है, या यूँ कह सकते हैं कि चीन का अक्षांश देशांतरी विस्तार काफ़ी विस्तृत है, जिसकी वजह से यहाँ की प्राकृतिक और भौगोलिक परिस्थितियों में, सांस्कृतिक परिस्थितियों में काफ़ी विविधता है, जिसकी वजह से इसको पंद्रह प्राकृतिक प्रदेशों में बांटा गया है। जिसमें पहला प्रदेश है शांटुंग प्रदेश, दूसरा उत्तरी चीन का विशाल मैदान, तीसरा लोएस का उच्च प्रदेश, चौथा यांगत्से सिक्यांग का निचला मैदान, पांचवा है यांगत्से सिक्यांग का उत्तरी एवं दक्षिणी उच्च प्रदेश, छठा है रेड बेसिन, सातवां दक्षिणी पश्चिमी उच्च प्रदेश और आठवां Sinkiyang प्रदेश। आपको नक्शे में भी स्पष्ट तौर से दिख रहे हैं सभी। नौवां है दक्षिणी पूर्वी तटीय प्रदेश, दसवां है तिब्बत का उच्च प्रदेश। ये काफ़ी विस्तृत और काफ़ी बड़ा एरिया है, दिख रहा है आपको। और ग्यारहवा है Sinkiyang प्रदेश, इसके लगता हुआ ही है। और बारह है अंतर्वर्ती मंगोलिया प्रदेश, और तेरहवा खिंगन तथा लियाओनिंग पर्वतीय प्रदेश, और चौदहवा है मंचूरिया का मैदान, इसे आप देख सकते हैं उत्तर पूर्व में। और पंद्रहवा है मंचूरिया का पूर्वी प्रदेश। तो आइए आज हम शुरू करते हैं तिब्बत का उच्च प्रदेश। तिब्बत का पठार संसार का सबसे ऊंचा पठार है। इसके अंतर्गत तिब्बत, संघाई प्रांत, यूनान प्रांत का उत्तरी भाग तथा जेचुआन प्रांत का पश्चिमी भाग सम्मिलित है। ये प्रदेश मध्य एशिया के उच्च पर्वत हिमालय तथा कुनलुन पर्वत के मध्य स्थित है। याद रखें इस चीज को, यह हिमालय और कुनलुन पर्वतों के बीच में स्थित है। इस प्रदेश का विस्तार 27 डिग्री उत्तरी अक्षांश से 37 डिग्री उत्तरी अक्षांश तथा 78 डिग्री पूर्वी देशांतर से लेकर 103 डिग्री पूर्वी देशांतर के मध्य है। और इस प्रदेश का क्षेत्रफल एक हज़ार दो सौ ग्यारह हजार वर्ग किलोमीटर है।
इस प्रदेश की औसत ऊंचाई पाँच हज़ार मीटर है। इस पठार में पश्चिम से पूर्व की ओर अनेक पर्वत श्रेणियाँ फैली हुई हैं, जिनमें काराकोरम, तांगला, कैलाश पर्वत मुख्य है। इसमें अनेक पर्वत शिखर साढ़े सात हज़ार मीटर से भी ऊँचे हैं। ये शिखर वर्ष भर बर्फ से ढके रहते हैं। इस प्रदेश से अनेक नदियाँ निकलती हैं, जिनमें सिंध, सिंधु, सांगपोर, यानी चीन में सिंधु को सांग, सॉरी, चीन में ब्रह्मपुत्र नदी को सांगपोर बोलते हैं और यांगटी सिक्यांग प्रमुख है। जैसे अभी इसमें एक उल्लेख हुआ है कि तिब्बत का उच्च प्रदेश है, ये काफ़ी ऊँचा है। इसे संसार की छत भी कहा जाता है, रूफ ऑफ the world भी कहा जाता है, अधिक ऊँचे होने की वजह से। अब हम बात करते हैं तिब्बत के उच्च प्रदेश की जलवायु के बारे में। तो यहाँ की जलवायु अत्यंत विषम है। यहाँ सर्दियों में कठोर शीत तथा गर्मी में गर्मियाँ पड़ती है। सर्दी में तापमान माइनस बीस डिग्री सेंटीग्रेड तक पहुँच जाता है। उत्तरी भाग में विस्तृत चांगथांग के पठार पर तापमान माइनस पच्चीस डिग्री सेंटीग्रेड तक पहुँच जाता है। गर्मियों में तापमान छब्बीस डिग्री सेंटीग्रेड तक पहुँच जाता है। वर्षा यहाँ ग्रीष्मकालीन मानसून के द्वारा होती है, जिसका औसत पचास से सौ सेंटीमीटर रहता है। यहाँ नुकीली पत्ती वाले सदाबहार वन मिलते हैं। इस प्रदेश के एक विस्तृत भाग पर चारागाह मिलते हैं, जिससे पशुपालन कार्य संभव होता है। अब हम बात करते हैं यहाँ के कृषि के बारे में, नगरीय या बसावट के बारे में। तो कृषि के बारे में बात करते हैं। कृषि केवल नदी की घाटियों और पर्वतीय ढालों पर की जाती है, जो कि कृषि यहाँ अधिक की जाती है। इसके अतिरिक्त मकई, मटर, गेहूँ, आलू तथा फलों का उत्पादन किया जाता है। पशुपालन यहाँ का प्रधान उद्योग है। पशुओं से प्राप्त ऊन से ऊनी वस्त्र बनाए जाते हैं। भेड़ यहाँ का मुख्य पशु है, इसलिए भेड़ों से मिलने वाली ऊन पर यहाँ का ऊनी वस्त्र उद्योग निर्भर है। अन्य उद्योग धंधों में चमड़ा, सूती वस्त्र तथा बर्तन उद्योग प्रमुख है। विषम जलवायु, उबड़ खाबड़ पर्वतीय भाग तथा परिवहन के साधनों के अभाव के कारण यहाँ आधुनिक उद्योग धंधों का विकास कम हुआ है। स्वाभाविक है कि पर्वतीय और पठारी भाग होने के कारण यहाँ पे परिवहन के साधन का विकास नहीं हुआ है, तो पर इस वजह से उद्योग धंधे ज़्यादा विकसित नहीं हुए हैं। ल्हासा और ज्ञान से यहाँ के प्रमुख नगर, प्रसिद्ध व्यापारिक केंद्र तथा महत्वपूर्ण औद्योगिक नगर है। ल्हासा तिब्बत की राजधानी भी है और ये सड़क मार्ग का केंद्र है। यहाँ हवाई अड्डा भी है। ये राजधानी होने के साथ धार्मिक नगर, पवित्र स्थान भी है और यहाँ दलाई लामा का पवित्र हवाई अड्डा भी भारत में जो शरणार्थी के रूप में रह रहे हैं दलाई लामा, वो तिब्बत से ही आए हैं, जिनको भारत सरकार ने संरक्षण प्रदान कर रखा है। तो इस तरीके से ये तिब्बत का उच्च प्रदेश था, जो आप नक्शे में इसको आप भारत के उत्तर में ये आप देख सकते हैं, संसार की छत भी बोलते हैं इसको। आगे हम अगले प्रदेश के बारे में बात करते हैं, Sinkiyang प्रदेश, जो भी तिब्बत के पठार के सीमा से लगता हुआ ही भाग है। चीन के उत्तरी पश्चिमी भाग में विस्तृत Sinkiyang का प्रदेश एक पर्वतीय प्रदेश है, जहां कुनलुन, अल्टाई टाग इत्यादि पर्वत श्रेणियां विद्यमान हैं। इन पर्वत श्रेणी के मध्य में तारिम तथा जुंगेरियन बेसिन स्थित है। यह इंपॉर्टेंट है, तारिम बेसिन और जुंगेरियन बेसिन है यहाँ पर। ये बेसिन समुद्र तल से 500 से 800 मीटर तक ऊंचे हैं। इस प्रदेश में मध्यवर्ती भाग में तकला मकान का मरुस्थल फैला हुआ है। तारिम, मनास, उरुग, उरुगु, तारिम, मनास, उरुगु इस प्रदेश की मुख्य नदियां हैं। इस प्रदेश के पश्चिमी भाग में अनेक छोटी छोटी झीलें पाई जाती हैं। अब हम Sinkiyang प्रदेश की जलवायु के बारे में बात करते हैं। यहाँ की जलवायु शुष्क एवं विषम है। ग्रीष्म ऋतु छोटी तथा गर्म होती है तथा इस ऋतु में तापमान 48 डिग्री सेंटीग्रेड तक पहुंच जाते हैं। सर्दियां बड़ी कठोर और लंबी होती हैं। सर्दियों में तापमान माइनस दस डिग्री सेंटीग्रेड तक पहुंच जाता है। वर्षा यहाँ कम होती है। वर्षा का वार्षिक औसत 15 सेंटीमीटर है, जो बहुत कम है। वर्षा की कमी के कारण यहाँ प्राकृतिक वनस्पति का अभाव है। केवल कुछ स्थान पर सूखी घास तथा शुष्क कटीली झाड़ियाँ उग आती हैं। सिंचाई की व्यवस्था करके कुछ स्थानों पर तंबाकू, गेहूं, ज्वार, बाजरा, कपास, आलू तथा फलों की कृषि कर ली जाती है। मरुस्थलीय भाग में कुछ खजूर का भी उत्पादन होता है। इस प्रदेश का अर्थव्यवस्था के बारे में बात करते हैं। यहाँ की कैसे इकोनॉमिक सेटअप है Sinkiyang प्रदेश का। तो यहाँ का पशुपालन मुख्य व्यवसाय है। क्यों है, इसका भी जवाब इस अभी ऊपर हमने जलवायु की दशाओं को पढ़ने से स्पष्ट प्रतीत हो रहा है कि 15 सेंटीमीटर वार्षिक औसत है। तो यहाँ पर केवल शुष्क कटीली झाड़ियों पर केवल पशुपालन ही संभव हो पाता है। पशु से प्राप्त ऊन के गलीचे, कंबल तथा कालीन बनाए जाते हैं। यहाँ मिलने वाले अधिकांश उद्योग धंधे कुटीर स्तर के हैं। इस प्रदेश में कोयला तथा कुछ लोहा मिल जाता है। इससे उरुमची में मशीन बनाने का व्यवसाय विकसित हो गया है। उरुमची नगर का नाम है। यहाँ सूती वस्त्र, सीमेंट तथा ऊनी वस्त्र बनाने के कारखाने हैं और उरुमची में हवाई अड्डा भी है। इस तरीके से आज हम चीन के दो प्राकृतिक प्रदेशों के बारे में हमने अध्ययन किया, तिब्बत का उच्च प्रदेश और Sinkiyang प्रदेश। आप सभी ने ध्यान से सुना, आप सभी को धन्यवाद।